Bharat Mandapam.
तो देखिए Bharat Mandapam की ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं। फिलहाल देखिए Bharat Mandapam किस तरीके से रोशनी से नहाया हुआ है, मनमोहक दृश्य।
तो ये खूबसूरत तस्वीरें Bharat Mandapam की आप देख रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अब से थोड़ी देर में यहां पर पहुंचेंगी और यहां पर डिनर का आयोजन किया जाएगा। तो ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं। Bharat Mandapam जो आज गवाह बना कि कितने राजनयिक यहां पर पहुंचे, बड़े-बड़े लीडर्स यहां पर पहुंचे और बड़ी बायलैटरल टॉक्स हुई जो भारत के लिहाज से बड़ी महत्वपूर्ण रही, बड़ी उपलब्धि भारत के नाम रही। ऐसे में अब राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पहुंच गई हैं और एक रात्रि भोज, ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के काफिले की तस्वीर आप देख रहे हैं। अब रात्रि भोज आयोजित किया जाएगा और उसमें सभी लीडर्स को आप राष्ट्रपति के साथ में डिनर करते हुए देखेंगे। डिनर भी अपने आप में एक बड़ी कूटनीति होती है, जब कई बड़े लीडर्स टेबल पर एक साथ बैठते हैं, भोज करते हैं, लेकिन उस दौरान भी बड़ी बातें सामने निकल कर आती हैं।
तो देखिए डिनर की मेजबान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू है, उनका काफिला पहुंच चुका है और अब आपको Bharat Mandapam की हम तस्वीरें भी दिखा रहे हैं। G20 नेताओं के सम्मान में डिनर का आयोजन किया गया है, खास तैयारियां की गई हैं, खास व्यंजनों की तैयारियां की गई है और लगातार जो है हम मेहमान नवाजी में कोई कमी ना रहे इसका भारत ने खास ख्याल रखा है। और देखिए क्योंकि तमाम जो महाशक्तियां हैं वो पहुंची हुई हैं दिल्ली में, और दिल्ली में किस तरीके से आज पूरा दिन हमने देखा तमाम उपलब्धियां जो है भारत के खाते में आई हैं। ऐसे में ये देखिए द्रौपदी मुर्मू की तस्वीरें जो Bharat Mandapam पहुंच चुकी हैं। अब से थोड़ी देर में यहाँ पर डिनर की शुरुआत होगी। G20 के सम्मान में जो महाशक्तियां यहाँ पर पहुंची हुई हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, वर्ल्ड लीडर्स पहुंचे, उनके सम्मान में ये डिनर का आयोजन और इसकी मेजबानी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कर रही हैं।
तो ये तस्वीर आप देखिए जहां प्रधानमंत्री Narendra Modi और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दोनों मौजूद हैं और ये जगमग होते Bharat Mandapam की तस्वीर है। ये सिर्फ Bharat Mandapam की तस्वीर नहीं है, ये विकसित होते एक भारत की तस्वीर भी है, जहां आप एक ऐसा इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं जिसकी तारीफ यहां आया हुआ हर एक व्यक्ति करता है, जिसका मुरीद हर कोई हो जाता है। कैसे हम एक भारत की ऐसी तस्वीर को सामने रखते हैं। Bharat Mandapam विशेष तौर से इसलिए तैयार किया गया, उसका महीनों की मेहनत, नटराज की ये बड़ी सी मूर्ति लगाई गई। नटराज अपने आप में एक शक्ति के सबसे बड़े चिन्ह होते हैं और उनकी इस मूर्ति को यहां लगाया गया और यही प्रदर्शित किया गया कि हम कैसे उभरते हुए देश बनकर आ रहे हैं।
तो देखिए और विकास और परंपराओं को किस तरीके से जोड़ना है, किस तरीके से आगे रखना है, ये भारत ने दिखा दिया है। और देखिए नटराज की तस्वीर आप लगातार देख रहे हैं। संदीप बोल हमारे सहयोगी Bharat Mandapam से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। और संदीप, अब से थोड़ी देर में डिनर की शुरुआत हो जाएगी, द्रौपदी मुर्मू वहां पर पहुंच चुकी है। अभी फिलहाल क्या कुछ तस्वीरें Bharat Mandapam से?
जो है राष्ट्रपति की तरफ से जो भोज दिया जा रहा है उसके लिए पूरी तैयारी है और इस वक्त जो रात को जो इस वक्त रोशनी है वो अपने आप में बता रहा है कि किस तरीके से इस Bharat Mandapam को सजाया गया है। दुनिया की नज़र इसके ऊपर है, दुनिया देखना चाहती है जी ट्वेंटी के उस आयोजन स्थल को जो कि इस वक्त सबकी सबकी सुर्खियों में है। और इस वक्त तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके की लाइटिंग इस वक्त यहाँ पे की गई है, पूरी तरीके से फाउंटेन्स चल रहे हैं और ये एक कोशिश है, ये दिखाने की कोशिश है जो भी गेस्ट हैं उनको कि हमारे यहाँ पे जो मेहमान नवाजी होती है, अतिथि देवो भवा की जो नीति है, जो जिस पे हम लोग सदियों से चले आ रहे हैं, वो आज भी हमारे लिए वैसे ही कायम है। और इस वक्त आज शाम को जो डिनर है उस डिनर की जो है तैयारी इस वक्त पूरी हो चुकी है। लाइटिंग पे बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है इस वक्त। लाइटिंग तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं कि Bharat Mandapam के आसपास जिस तरीके की लाइटिंग की गई है वो हर किसी को आकर्षित कर रही है। काफ़ी लंबे समय से इसकी तैयारी चल रही थी, पूरे पूरे ट्रायल हुए, कोई भी ऐसा चूक नहीं होना चाहिए कि आखिर जब भी जब ये इवेंट होगा शाम को जब यहाँ पे गेस्ट आएंगे तो किसी भी तरीके की कोई चूक नहीं होनी चाहिए। और तस्वीरें आपको साफ नज़र आ रही है कि किस तरीके से तिरंगे के रंग में, यानी कि तिरंगे के रंग में इस पूरे Bharat Mandapam और उसके नीचे जो भी पूरा एरिया है जहाँ पे कि जो अलग-अलग जो स्ट्रक्चर्स तैयार किए गए हैं वो सारे के सारे यहाँ पे आप सामने देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत ये Bharat Mandapam लग रहा है। खास बात यह है कि अभी तक दिल्ली को, दिल्ली के जो कह सकते हैं कि दिल्ली की पहचान के तौर पर जो है लाल किला और उसके बाद इंडिया गेट, प्रेसिडेंट हाउस, संसद भवन, इन सबको देखा जाता था। अब तो Bharat Mandapam भी एक, एक स्पॉट है, एक पहचान के तौर पर दिल्ली में स्थापित हुआ है और ये जितना खूबसूरत बनाया है, जितना भव्य बना है, शायद जी ट्वेंटी।
ठीक है संदीप, लौट रहे हैं आपके पास में बेहद खूबसूरत Bharat Mandapam जिसमें सभी डेलीगेट्स मौजूद हैं और इसी के साथ में आपसे थोड़ी देर बाद रात्रि भोज आयोजित किया जाएगा जहां खास तौर पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मौजूद रहने वाली हैं। अभी भी जो तस्वीरें सामने आ रही हैं उसमें आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi मौजूद हैं, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मौजूद हैं। मैं आपको बताऊं कि मंडप मंडप अपने आप में एक ऐसी छाया होती है जिसकी, जिसको आप दूर से पहचान लेते हैं। मंडप एक ऐसी जगह जहां दूर तक उसकी छवि रहती है, इसीलिए इसका नाम Bharat Mandapam, जिसके नीचे पूरा भारत समूहित आपको दिखाई देगा, जहां हर राज्य की आपको कुछ तस्वीर झलकियां दिखाई देंगी। आपसे थोड़ी देर बाद रात्रि भोज शुरू हो जाएगा।
तो देखिए, Bharat Mandapam पूरे तरीके से तैयार है। अखंड भारत की तमाम तस्वीरें आपको इस Bharat Mandapam में नजर आएगी। और देखिए, पहचान भारत की क्या है, उन शक्तियों को भी आप देख पा रहे हैं, कलाकृतियों को भी देख पा रहे हैं। द्रौपदी मुर्मू वहां पहुंच चुकी हैं, थोड़ी देर में डिनर की शुरुआत भी हो जाएगी। जी ट्वेंटी के जितने भी तमाम वर्ल्ड लीडर्स यहां पर पहुंचे हैं, उनके सम्मान में ये
तो दो तस्वीरें आप देख रहे हैं, Bharat Mandapam, भारत की छवि जहां आपको दिखाई दे, उभरता हुआ आपको भारत दिखाई दे, जिसको आप देखें तो दूर से ही समझ सके। यहां आपको संस्कृति विरासत हमारी दिखाई देगी, विकसित होती हुई संस्कृति। दूसरी तस्वीर आप देख रहे हैं, ये भी सबसे शक्तिशाली तस्वीर है जहां पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री Narendra Modi आपको नजर आए। प्रधानमंत्री Narendra Modi जिस तरीके से आज उनका भाषण रहा, जिस तरीके से उन्होंने सभी डेलीगेट से मुलाकात की, बायलैटरल टॉक्स रही, कई ऐसे डेलीगेट्स रहे, कई ऐसे मेहमान रहे जिन्होंने इस बात का जिक्र किया कि हम मुरीद हैं इस बात के कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जिस तरीके से G20 का ये पूरा का पूरा जो इवेंट है वो ऑर्गेनाइज किया, बेहतरीन तरीके से इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया और हम यहां देख रहे हैं विकसित बढ़ते हुए भारत को Bharat Mandapam की छाया में। तो देखिए, लगातार हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। आप अब से थोड़ी देर बाद में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के साथ में सभी खास मेहमानों को देखेंगे जब रात्रि भोज का आयोजन किया जाएगा और प्रधानमंत्री Narendra Modi वहां पर मौजूद ही हैं। Bharat Mandapam का जिक्र बार-बार इसलिए किया जा रहा है, देखिए Bharat Mandapam इस बात का गवाह बन रही है कि G20 के कितने मेहमान, बड़े-बड़े मेहमान यहां पर आते हैं। वो भारत को इस तरीके से शायद पहले कभी ना देखते हों, लेकिन आज वो देख रहे हैं, वो इस व्यवस्था के मुरीद हो रहे हैं, वो इन तरीकों के मुरीद हो रहे हैं और वो मुरीद इस बात के हो रहे हैं कि भारत न केवल अपनी बात करता है, भारत जब बात करता है तो सबकी एक साथ बात करता है, वो वसुधैव कुटुंबकम में विश्वास रखता है। प्रधानमंत्री Narendra Modi की खास बात इसलिए भी की जाए अब यहां पर क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi जब जब जिस जिस फोरम से बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल पर, वो यही बात करते हैं कि हम अलग नहीं हैं, हम अगर काम कर सकते हैं, हम विकास कर सकते हैं तो हम एक ही साथ कर सकते हैं और उसमें भी हम विकास कभी भी युद्ध की नीति से तो नहीं कर सकते।
तो देखिए ये तस्वीरें आप Bharat Mandapam की देख पा रहे हैं। अब से थोड़ी देर के बाद जो है रात्रि भोज उसकी शुरुआत हो जाएगी। तमाम जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनके सम्मान में ये रात्रि भोज रखा गया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi को भी आप देख रहे हैं, द्रौपदी मुर्मू को भी देख रहे हैं। Bharat Mandapam की आलोकित तस्वीरें भी आप देख पा रहे हैं। तमाम राज्यों की तमाम छवियां जो है आप Bharat Mandapam में इस वक्त देख पाएंगे कि किस तरीके से हम जो विदेशी मेहमान यहाँ पर पहुंचे हुए हैं भारत की संस्कृति से उन्हें रूबरू करवाएं, इसका खास ख्याल रखा गया है। मेजबानी में भारत कोई कमी ना रखे, इसका भी खास ख्याल रखा गया। और ऐसे में क्योंकि आज G20 की जो पहली बैठकें यहाँ पर हुई हैं, महाशक्तियां महामिलन जो हुआ है और तमाम जो राष्ट्रीय अध्यक्ष यहाँ पर पहुंचे हुए हैं वो भारत की छवि को किस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि जैसे जैसे देश आगे बढ़ रहा है प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में, वैसे वैसे भारत की छवि, भारत का कद डिप्लोमेटिकली तो बड़ा ही है, वैश्विक पटल पर भी भारत ने कई तमगे या यूं कई कई उपलब्धियां अपने नाम की। और ऐसे में आज जिस तरीके से ये दिल्ली का दरबार या यूं कहे Bharat Mandapam जो तमाम राष्ट्रीय अध्यक्षों के स्वागत के लिए सजा हुआ है, अपने आप में भारत की छवि को, उनकी उपलब्धि को और ज्यादा आगे बढ़ाता है। और ऐसे में खास डिनर का आयोजन किया गया है खास मेहमानों के लिए। विकास की जो एक तस्वीर भारत ने पेश की है, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi हमेशा कहते हैं कि हम मदर ऑफ।